लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें लिए गाध करें लेट्थ अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें तनवालो वतन ना बेच देना, ये धर्ती ये गगन ना बेच देना, शहीदों ने जान दी है वतन के वासते, शहीदों के कपन ना बेच देना दोस्तों साथियों हम चले, दे चले, अपना दिल, अपनी जान, ताके जीता रहे अपना हिंदुस्ता, हम जी, हम मरे इस वतन के लिए, इस चमन के लिए, ताके खेलते रहे गुल, हमेशा यहां दोस्तों साथियों कर दोस्तों की तरह, दुष्मनों से दिल, दुष्मनों की तरह, जी न क्या, पर न क्या, तों मिलो की तरह, कह रहा ये बतन, ये सभी अस्मा तेश के नाम अपनी जवानी लिखी, ये जवानी है क्या, जिन्दगानी लिखी, बस यहां तक की हमने कहानी लिखी, अब लिखो, इसके आगे की तुम लखता, मृष्मारत मातागी, जय के उसे बिल, एक बुरी खबर है कि अ, इसन्दुष्टान कारगे, जीत गया है है यह है हम इंडिया को इतनी असानी से नही क्योड थेंगे वन मग ciudad हुड ही खेल आब encima कि यह जय पंद है 50 है कि अच्राइब है तो एंदर मने कर दो तक ऐई और वो इस निये क्या है क्यूंकि हमने आपने सामने की लड़ाइ लड़ी है लेकिन अब हम आमने सामने की लड़ाई में हिंदुस्तान से नहीं जी सकते हैं, नहीं जी सकते हैं, हमें कोई न्या रास्ता इक्तियार करना होगा, हमने अब तक हिंदुस्तान के जिसम पर वार किया है, लेकिन अब हम उसके दिल, उसके दिमाग पर वार करेंगे, जो लोग ह इस दुनिया के नक्षे से हम इंदोस्तान का नमों निशान मिटा देंगे इंशालाद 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 वसीम खान इस वांटेड इन 48 कंट्रीज अराउंड वर्ल्ड इंटरपोल ने उसके सिर्पर इनाम रखा हुआ है पिछले कई सालों में हमारे देश में जितने भी राइट्स हुए जितने भी बाउम ब्लास्ट हुए उन सब में उसका हाथ है इंडियन एरलाइन्स के एरक्राफ्ट वी टी इडी जब्ल्यू 300 की हाई जैकिंग के पीछे भी उसी का दमाग था और हमारी खबर के मुताबिक आजकल वो महराश्ट्र में है अगर वसीम खान महाराश्ट्र में है तो समझे इस गीम इस ओवा वह बहुत जल्द हमारी ग्रिफ में होगा इस इस मैं गरंटी सब विष्यू आल दी बेस्ट थैंक यू वे मच्छ वसीम भाई पुलिस को यह पता चल चुका है कि आप महाराश्ट्र में इसलिए मैंने फॉरें इपाज़त के साथ यहां से निकलने का बंदोबस्का लिया हरी आप हमारे पास वक्त बात कम है कम आप गफलत में पड़े ना वह वासम खान नहीं अला बख्षा मराम शेकल नहीं तुपलिकेट वैसे पुलिस की आखों में दूल जोगना वासम खान के बाए हाथ का नहीं यह वाइ हाथ किस अंगली का केल है कम आं लेस्ट गो कि अच्छ कर लूँ कि अंप लुख यू कि अच्छे आल लुए कि अच्छ यू आख अच्छ चुझाण आख। यू अर डर्श झाल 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 तarna पिडाव झाल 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 धाल विपने बात कर रहा है देना पड़ेगा अहीं देगा चर्थी का दूद याद दिला दें आवा कर दूद कर दूद कर दूद का बुझ रहें आप जैराम को अरे इसन तैसन के तना कम इसनर आयक के तना गोई आई जैराम हुए का हुए है तुलठारो हम आइसे गोई है आइसे ही आते हैं हुए है यह जाओ है आए जैराम नमेन तुमारा आज तुमारी सचमुछ कि जैराम जी की हो जाएगी आखからव इसाई करी दो दूना दिया कि अंदुना दिक जाएफ एलो आख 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 बजला कंदे पर हाथ रखिये जी रख हास यह हास चलिए अब यहार के नहीं गल्कि पूरे देश के नेता है हम तो बस एक मामुली से पुलीस कमिशनर जो आपकी सेवा के लिए कभी भी आपको चटी का दूद्ध याद आजा है तो आज ही है चलिए है जंद आपके इंतिजार कर रही है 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 कि का दूद्ध आद आया याद भी आया और बहार भी आया और आपको क्या हुआ महाराश हम सारे हतकंडे अपना चुके हैं लेकिन वसीम खान से हमें कोई सुराक्त तो क्या छोटी मोटी इंफरमेशन भी नहीं मिली है इसलिए सर हम सब की यह राय है कि इस केस को सी बी आई को हैंड ओवर कर जेना चाहिए नो नो सारी दुनिया की पु इसके एक ऑफिसर ने यह हमारे लिए फख्र की बात है अब सिर्फ इसलिए कि हम उससे कुछ खुबोल नहीं करवा सके इसलिए इसके इसको सी बी आई को सौपते हैं इससे हमारे डिपार्टमेंट की कितनी इंसल्ट होगी कभी सोचा है आपने नहीं यह के सी बी आई को नह बिल्कुल सब्सक्राइब यह तो अच्छे अच्छों की जुबान खुलबा चुके हैं मिस्रादाद क्या कहना है आपका सब्सक्राइब को तैयार हूं लेकि मेरी कुछ शर्ते हैं शर्ते हैं सर हम जेल में क्रिमिनल्स को इसलिए रखते हैं ताकि वह सुधर हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है अज इतनी भी जेले हैं सब उनका अट्टा बन चुकी है जहां वो सलील और पोंस के जरीए अपना सब्सक्राइब कर सकते हैं इसलिए मुझे वसीम खान के लिए स्पेशल सेल चाहिए जहां सिर्फ मेरे सेलेक्टेड ओफिसर्स होंगे ओके गुएड थैंक यू सब्सक्राइब है इस एवरतिंग रड़ी तो ओके करो कि देखा रॉप मुझे साथ रखा इसके लिए थैंक्स आईये साथ कि देखिए सब आपने चाहता सारा एरेंजमेंट वैसा ही किया है चाहे कितना भी पड़ा ओफिसरा आजाए आपकी इचाज़त के पकाया अंदर नहीं आ सकता है कि देखिए सार चारों तरफ क्लोज साकेट कैमरे लेगे हैं इनके जरीए सेल के चपचपचप़ पर हमारी नजर रहेगी वह खास तोर से पासे उखाब पर कि अधाए कि अधाए कि अधाए कि कि अधाए कि अधाए कि अधाए कि अधाए कि यहां से कोई भी आगे नहीं जा सकता अधाए यह हत्यार जो तुम लोगों के पास है यह उसकी हिपासद के लिए तुम लोगों की बज़ा से उसे कोई भी तकलीफ नहीं यानी चाहिए लिए यह है किसी लोगों के रखें तक आपकुझ डादर वाले कुंडे के हाथ काट गादी थैना वैसी गलती मत करना सब अलब इक विए नहीं इस ताइम कर दो या ले अजिए लुट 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 कर दो वेलकम डीसीपी राजचेकर आजाद वेलकम अच्छा इंदिजाम किया है तुमने लेकिन कोई फायदा नहीं होने वाला अपनी सरकार का पाइसा बरबाद कर रहे हो तुम यह स्पेशल आफिसर्स पेशल सेल थाइट स्क्यूरिटी वेस्ट टोटल वेस्ट तुम्न से कोई तुम्हारी ताकत की हाद और नहीं स्यूंद सीव्चा और याव्ट लाओं ऑदेकन लेकिन मेरी ताकत इस जगह तक ही है और तुझे बागे की जिन्दगी जो बहुत कम बची है यहीं गुजारनी है तुम एक मामूली से पुलीस अफिसर हो पियम या प्रेजडेंट नहीं कि तुम जो चाहोगे वही होगा लेकिन मैं जो चाहोगो कर सकता हूँ क्योंकि मेरे पास मैंन पावर है मनी पावर है मैं तो जब चाहूँ यहां से बाहर जा सकता हूं हूँ वसीम खान यह तेरी खाला का घर नहीं है कि तुछ बचाहे आए जब चाहे चला जाए यहां से बाहर जाना तो दूर मेरी मर्जी के बिना तू सांस भी नी ले सकता है मैं कुछ भी कर सकता हूं मैं यहीं तुभारी आखों के सामने रहकर तुभारे मुल्क को बरबाद कर दूगा कुछ नहीं बूले हैं हम तुम लोगों का दिया हुआ एक एक सखम अभी तक हरा है और इसलिए इसलिए हमने फैसला किया है कि तुम लोगों के साथ सरह पर नहीं लड़ेंगे हम अब हम पीतर खुश कर हिंदोस्तान के टुकड़े टुकड़े करेंगे तुज जिन्दा इसलिए है क्योंकि मेरी कस्टडी में हम हाथ मिलाना भी जानते हैं हाथ उखाड़ना भी हम गांदी जी को भी पूछते हैं चंदर शेकर आजाद को भी मैं भी पहले प्यार से समझाता हूं फिर हत्यार से तू किस तरह समझना चाहता है पैसला कर ले प्राइब प्राइब इस लिस्ट में आम ही नहीं प्राहिम प्राइब प्राइब समझ में नहीं आया यार पता नहीं कहां और क्या प्रॉब्लम हो गई यार हम लोग पुलीस में भरती नहीं हो सब्सक्राइब आप अधिक थीक था सब कुछ परफेक्ट था हां सब लॉंग जब इन सभी खेलों में हमारे नंबर सबसे ज़्यादा थे सर्व भी लिश्म में अमरा नहीं ज़्याइब सब्सक्राइब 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 झाल झाल कि अब देख मेरा मेरे आदमियों तक कैसे पहुछता है झाल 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 कि अच्छ को बहुत मार रहा है सर क्या अच्छ देखो तुम लोग जलबाजी में वस्तिम खान के साथ कोच्छ मत करना मैं वहीं पहुंच रहा हूं परव तुम यह उसके लिए खाना लेकर गया था अचानक उसने हमला कर दियां कि अज़ा दो चीज़ प्रवाध इसे तुरूंट होस्पेटल ले जाओ अब दो गंटे में होशा आजाए गांग अब दो गांग यह चकाप, ओके. पड़ो. आजाद, डी सी पी राज शेकर आजाद, मैंने तुमसे कहा था ना, कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ, एक ही महीने के असपास वहान मुझे रेस्ट के हुए, लेकिन ये जलूस तो मैंने कुछी दिन पहले प्लैन किया है भाई, कुछी दिन पहले, थोड़ी ही देर में मेरे लोग जलूस में शामिल हो जाएंगे, पिर नारों की आवादें चीखों में तबदील हो जाएंगी, मैं तुम्हारे स्पेशल सेल में बैठे बैठे, थैंकडों लोगों का कदल करूंगा, बहुत जाबाज आपिसरों नो तुम, उन्हें बचा सकते हो तो बचालो, हाइं देड़े, सर्जोगेश्वरी में दंगे शुरू हो गए, लेख सो लेख सो कई पर आज चून्ट्रोल रूम है टी सी प्रेसाद बोल रहा हूं आर एंबलेंस ऑफ और पर परेगेड को जोगेश वरी बेज़ो चल्दी से अज बिए तो लोगों को बाइनेस पर इंशेक्शन दो कि दंगा प्लान्ट है इसे कोई भी लाटी चार्ज ना करें पबलिक के उपर उन्हें कैसे भी शान करने की कोशिच करें हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है कि अजिए पी राज शेखर आजाज बोल रहा हूं वसीम खान को मारने से पहले यह नहीं जानना चाहोगे कि वसीम खान कौन है और उसने जेल में बैठे बैठे किस सरह किस की मदद से पहले चुलूस फिर दंगा और्गनाइस करवाया कि अगर जानना चाहते हो तो आज राद 11 बजए कि ससून डॉक्स के कंटेनर याड में अकेले आकर मच से में ठीक है कि अज़ा है कि अज़ा है कि अज़ा है कि अज़ा है कि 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 अज़ादा झाल झाल पून पर आने के लिए आपने हाँ मैंने का था वसीम खान के बारे में आप येस वसीम खान सिर्फ टर्रिस्टीन है वह पावफुल इंटरनेशनल रेकट का हिस्सा है उसे कस्टिडी में तो कर सकते हैं लेकिन कर सकता है तुमने जब से उसे ग्रिफ्तार किया है मेरी परिशानिया बढ़ गई है तुमने उसके खिलाफ कोई सख्त कदम उठाया तो इंटरनेशनल इशू बन जाएगा उसे बहुत दिनों तक कस्टिडी में रखना देंजरस होगा इसलिए जल्द से जल्द उसे सेफली इंडिया से बाहर बेजना होगा वाट आपको मालूम आप क्या कह रहे हैं सार रिष्टार इस अब अब अच्छी तरह से जानते हैं सब्सक्राइब जो तक फसाद हुए वसाब उसी ने की और वसाब उसने में होते हुए किया सर उसकी वज़ा से आज सेकूरों निर्दोश्य लोग मारें गए और आप कह र अब उसे जिन्दा नहीं जोरूगा उसे इस देश के बाहर सिर्फ उसकी लाश जाएगी तुसकी लाश देखो दंगे फसाद होते रहते हैं लोग मरते रहते हैं इसमें इतना जजबाती होने क्या जरुवत है यूरे पुलीस ऑफीसर भीवलाइक पुलीसर तरक्य करनी है तो कुछ चीजों को इग्नोर करना सीखो तो में दंगों के बारे में कब पता चला आज सुभा मुझे दो दिन पहले से मालूम आपको दो दिन पहले पता था इतना ही नहीं आप वसीम खान पिछले दो महिने से महरास्ट्रा में था और मेरी वज़े से बचा रहा है उसे कि तुमने ग्रिफ्तार नहीं किया लेकिन तुमने यह गलती करते हैं बहुत बड़ी गलती तुम्हान तुम्हारी इस हरकत से बहुत नाराज है अब आप दोंट परे आई विल में अंदस्टाइब देखो मैं जानता हूं तुम अंजली बच्चों से बहुत प्यार करते हैं तुम नहीं समझागे यह बड़े उंचे दरजे के पावर देन हैं तुम इस चक्रपर मत पड़ों तुम्हारे आड़े आता है तो कुछ दिश सब्सक्राइब करते हैं तुम्हारी स्पेशल सेल में जो आफिसर से उनकी मौत के खबर सुनके तुम परिशार मत होना क्योंकि वसीम खान के निकलने के लिए उनका मरना बहुत ज़रूरी दौसे मीनलोगagine को किषवा उनका मम धंच सके खबर सुनके से उनका तुम्हारमात किष़ क कित constitution तू लगी तोड़ना विश्केरे दुष्मनों को लगी छोड़ना पशाजीना तुझे इस पतन के लिए पर्त अप्रना निपाते अवादे लिए करृच्त इस पोरी को डिस्पोस करते है जली अंदर चलिए क्या थे चलिए बैठी बैठी आपको बताना है आज मैं बहुत कुछ हूँ एक मिनिट सप्राइज यह लीजे अपना फेवरिट दिश चलिए मुँ मीठा कीजिए जानते हैं क्यों पेपर पढ़िए पापा को स्टेट आवार्ड मिला है अब तो जानते ही है ना कि मैं पापा से कितना प्यार करती हूं लेकिन फिर भी उनसे मिलने नहीं गई फोन तक नहीं किया पता है क्यों क्योंकि आप उनके इकलोते अदामाद है और अगर हम लोग कल साथ में जाकर उन्हें बढ़ाई दे तो उन्हें बहुत खुशी हो की मैंने स्ष्पेशल हार का ओरडर भी दे तिया है झाँ झाँ हाथ आट, हाथ WHY पाइ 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 कर दो कर दो कर दो दो मुली तरह कि कर दो कि अगया तरु अगया है और सब पुलिस अपसर बनने की उमिद छोड़ चुकी थे और डिप्रेशन में आकर हम क्राइम की तरफ मुड़ सकते थे लेकिन आपने हम सब को अपने साथ रख नदे कर गुन्यागार होने से बचा लिया लेकिन हम सब कंफ्यूज है सर हम आपको समझ नहीं पा रहे हैं सर आप इने डीजी पी साफ को मारा और आप ही उनका क्रिया करम कर मैं अपना फर्ज निभा रहा हूं हम आपका मतलम नहीं समझे सर देश का बेटा हो इसलिए मैंने उन्हें कोली मारते हैं कामाद हूं इसलिए अंतम संसकार कर रहा हूं सर दीजीपी साहब सिर्फ वसीम खान से मिले हुए थे इसलिए आपने उन्हें माड अपिर वसीम खान जिंदा क्यों है उसे तो मैं कभी भी मार सकता हूं लेकिन वह असली दुश्मन नहीं है असली दुश्मन तो वो लोगां जो इस देश के होकर भी इस देश के नीव खुद रहें मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि डीजीवी साहब ऐसा कर सकते हैं और ना जाने ऐसे कितने और लोग होंगे वसीम खान के जरीए ही में उन तक पहुंच सकता हूं इसलिए वसीम खान का जिन्दा रहन हाई यही थांक यू बिजीवी साहब आपको नहीं लगता कि सी डियाई वाले आज कल पलीस वालों से जादा बिजी हैं पहले जब हवाला कांड होता था बोफर्स कांड चारा कांड होता था तो हमें बुलाया जाता था लेकिन आज कल पूछिये मत मैच फिक्सिंग कैच फिक्सिंग नहर नहीं बनी कटर नहीं कुदा चोटे से चोटा केस डियाई के वाले मैं तो सोच रहा हूं हो मनिस्री को लिखूं कि हर गाओं हर महले हर शहर में पुलिस चौकी को हटा के सी बी आई चौकी बना दी जाए क्या ख्याल है आपका अच्छा छोड़िए मजाग करने की आदत है मेरी मैं सीरे पॉइंट पर आथा हूं जिनका कतल हुआ वो सिर्फ आपके फादर इनलोग नहीं थे ली जी पी भी थे डिरेक्टर चैनल और पुलीस अच्छा ये बताएए आपके फादर इनलोग का कोई नजदी की रिष्टेदार या कोई जिगरी दोस्त अब भी कमाल कर रहें जोगंदर सिंग जी सारे ओफिसस ये पूछते हैं कि जिसका खुन हुआ उसका कोई दुश्मन था क्या और आप दोस्त और रिष्टेदारों के वारे में पूछ रही है लेकिन मेरा तरीकत बड़ा लगे वैसे भी डीसीपी साफ घर हो या देश गैरों से ज़्यादा अपनों से खत्रा होता है हमारे लग उनका और कोई नहीं था दोस्त मैं ही था उनका तो फिर कहीं ये खून आपने तो नहीं किया मैंने कहा ना मजाग करने की आदत है मेरी खैर जिसने भी ये खून किया है बहुत अकलमंदी के साथ किया है और जाहिरा ऐसे आदमी तक पहुचने के लिए उससे ज्यादा आकल की जरूरत है और आकल कोई ऐसी चीज तो है नहीं जो बाजार में बिक्ती हो लेकिन फिर भी हमें कोशिश तो करनी पड़ेगी अच्छा अब मैं इजाज़त चाहूंगा अब तो इस घर में आना जाना लगा रहेगा जब तार कातिर का पता ना चल जाए अइसस when to do in tv दोपने लोगे दिखा प्रोजा अले अब दो अब दो आप लुए आप में आपसे वादा करता हूं का आप के फादर के कादिल को मैं बहुत जल्द ढूना वंकोई भी हो गई भीओ मैं उसे जरूदी निकाल को मेरे बापा पली सॉफिसर थे मेरे पती भी सुफिसर है जिसे बेरे बापा को मारा आकर वुची नहीं बार दिको आप प्लीज़ी कुछ कीजिए मुझे बहुँ दर लग रहा है मुझे बहुँ दर लग रहा है कि अज़े लेते हैं कि अज़े जो होना तो हो गया इस लुब आपने अपने परिशान नत करो मुझे कुछ नहीं होगा वासिम खान? वासिम खान? अलो? तो बहुर कर दो आफ मिश कर दो कर दो तुम फोरण वाडिया हुस्पिल पहुंचे शिंदे की चेप में एक परची है उसे कौन निकालता है कहां लेकर जाता है तुम उसका पीछा करो और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे तुरंट फोन कर ले ना और याद रखना तुम्हारा पुलीस वालों के सा झाल पर फर पर आपना है यह प्यार है इक नशाह सिंदगी का दिल किसी का को ना है करना है तक करना है यह प्यार है एक नश्या जिंदगी का तुना प्यार से अच्छ सका तुर किसी का प्यार में है वासिया बस्त होचा प्यार में तुना प्यार में है मस्त होचा प्यार में जो मजा इक्रार में वो कहा इनकार में तुना क्यूं सबस्कना है आखिर प्यार गरना है तुना प्यार में है तुना प्यार में है तुना प्याजर आप लेज़ा ना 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 इस एदरभी मिल जाये तो है एक गवारा प्यारक में तर्द भी मिल जाए तो है गवारा प्यार में एक खुशी का आत्मा है इतने से घरार में तर्द भी मिल जाए तो है गवारा प्यार में इक खुशी का आत्मा है इतने से घरार में क्यों कर आहें बरना है आपर प्यार तो करना है ओला दो, ओला देवो प्यार कुचल जाए चाला प्यार यू लाए इतने से घरार फ्यारा में कि अज है when you can do nothing in the he झाजए लो असकनदए लो यो लो कि अरहीं बोलो क्या हुआ उन लोगों को शाखों के मुझ पर वो लोग मेरा पिछा करें कहा हूं तो मैं परेल से दादर टीटी की तरह भाग रहा हूं तुम्हें और उनमें कितना फासला है तकरिबां 100 वीट वो लोग मुझे मालना लगे तुम पिकड़ मत करो बस तुम हुआ हैं हुआ है हुआ है आलो कि तरह स्पाइट्र थे अधिसी प्रेश बोल रहा हूं थीशी प्रेशाद हां ऑका थे थे आपशेंटर निकालिंग वाहिँ आ पुरी पबिक से बहार निकालिए वेटेवहु प्लिक उल बला डजय! इनके पानएखएजवें ऌड़ण! इनके नाति ice! ऱज क्वानएख़जचको! इनके रहींचको його अचाफ़बटबबबब चक्वाफ़बबबबबबदबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबन! तेरा को जिन्दा नहीं चोड़ूंगा रहीम तुम ठीक हो ना सर लेकिन आपने क्या तरकीब निकाली सर वरना वो लोग मुझे जान से हिमार डलते हैं थैंक्यू सर कल सुबह की फ्लाइट से जामा मस्जिद के इमाम यहां आ रहे हैं वो लोग उन्हें उन्हें एरपोर्ट वो भी मारने की बात करेते सार इमाम को क्या मारना जाते हैं कर दो कर दो कर दो करना तो मुझे इंफॉर्म करना तो कि काम ले इमाम के पास कोई पैसेंजर नहीं जाए तर नहीं जाए जब तक उसके अच्छी तरह से जांच नहीं की जाएगी अंदर नहीं जाएगा सब तैयारी हो गई तर आपके कहने के मतावी सब कुछ हो गया गेट नंबर वन पर तीवारी है गेट नंबर दो समाल राश्यानबाग और गेट नंबर ती पर शर्मा चौकस है ठीक साथ बज़े फ्लाइट टच्डाउन होगी और तो नहीं लगेगा एक इमाम के लिए इतनी सारी सिक्यूरिटी सर बिल क्लिंटन के वाग भी इतनी सिक्यूरिटी नहीं रखी किया में देश्मक साहब इमाम साहब यह हिंदू-Muslim एकतासंकी मीधिंग के लिए और हमें इंफरमेशन मिली है कि उन्हें को इमाना जाहता है औ सब्सक्राइब के लिए और हमारे प्लाइन की जानकारी हो चुकी है इसलिए उसने हाँ चुनिंदा ओफिसर्स को तैनाद किया है अब हमें इमाम को मारने का प्लाइन केंसल के लिए तो भो लोग हमारी लाइफ कर देंगे तुम फिकर मत करो इमाम की हथिया एक पोलिस आफ़सर के हाथ हो ही होगी वो कैसे प्लाइब दीसी पे आजाद इमाम की सिक्यूरिटी के लिए एक स्पेशल कमांडो फोर्स ज़ू मिल हो जाओगे और काम को पूरा करने के बाद आराम से बहारा जाओगे कि अज़िए कि अज़िए इंडियान एलाइस की उड़ार आइसी एक शेफाच अपनिली से कि अज़िए इस देश आतंगबाद को लगभग खतम कर दिया लेकिन अब भी कुछ ऐसे सांप है जो रह रहकर फन उठाते हैं इसलिए मुझे और आप सब को हमेशा अलर्ट रहना होगा है कि हमारी एक छोटी सी घलती हमारे देश के लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन सकती है क्या बात है इतनी सीकुरिटी अगली फ्लाइट से पीम आने वाले हैं क्या जनाव यह सेकुरिटी आपके लिए मेरे लिए यहां आपकी जान को खत्रा है ना क्या है कि सवाल सिर्फ एक आदमी की जिन्दगी का नहीं कई बेकुसूर लोगों की जाने जा सकती है आप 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 कि अधिक को इंसाइड कि इतने कमांडों के बीच में हमारे साहब ने उस टेरिस को कैसे पहचान लिया मुस्तायद सिंग डीसीपी आजाद की यही तो खासियत है अब आउट 10 का मतलब क्या होता है पीचे मुड़ करेक्ट लेकिन डीसीपी साब ने कमांडों को पहले इंस्ट्रक्शन दिये थे कि जैसे मैं पीचे मुड़ के इंस्ट्रक्शन दूंगा बैठ जाना और उस टेरिस को यह पता नहीं था विचारा पीचे मुड़ा और सीध मौजूद है राम और रहीम को लडाने के साजी कभी काम्याब नहीं होगी आमीन आइद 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 हुआ है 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 बहुत चलाक है तु मेरे आदमी को मारा उसके जे में पर्ची डाली ताकि वह मैसेज तेरे आदमियों तक पहुंचे और वह इमाम को माड़ा ले मुसलमन को समया के हिंदू पर अटाइक करेंगा और फिर दंगा फसाद शुरू हो जाएगा लेकिन जैसा तुने सोचा वैसा नहीं हुआ अब वो होगा जो मैं सोचूंगा तुने कहां था न कि कोई सुरागय सबूत नहीं मिलेगा मुझे सबूत मिल गया है पहले मैं तेरे आदमियों को मारूंगा फिर तुझे कि है स्था जाइब चुंग को एलाएब नसहीं की जले मेतनी आद सत्रमियों की को 20 00.30 साफ करना वान मिनिट भी यह जिसको सिन मिने अर्पोर्ट पर शुट किया था अगर उसके साथ कौन है राजूम कर उस पर शर्थ कर दो अगर अगर का अगर भाइब भाई वह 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 डूसी पाग आगे आगे पाप तच्छी है भूद किस्नि वीज़ शंकर्सिक गानिया शंकर्सिक बढ़िया जगह है हमें बहुत अच्छी लगी हाँ जी यह मंदिर बहुत पराना सौ साल से ज्यादा पराना और जेश की खुब्सूरती अज तक इतनी भी कम नहीं हुई मैं मंदिर की नहीं मंदिर के आसपास की पांसो एकर जमीन की बात कर रहा हूं मंदिर की बात तो पुजारी करते हैं मैं तो व्यापारी हूं यह जमीन हमें पसंद आ गई है हमें चाहिए लेकिन यह यह मंदिर के नाम हो यह शंकर्सिंगानिया के नाम हो दोनों एक ही बात है और वैसे भी जमीन क मूर्थी हटाओ या मंदिर यह जमीन हमें चाहिए तो चाहिए अब दलाली के साथ इसकी खाइमत हमें बता दाए आप जानते हैं आप क्या कह रहे हैं आपको मालू में शंकर दिंगानिया कौन है इंडिया के 10 टॉप रिचेस्ट लोगों में से एक हैं वो जितना टेक्स बढ़ते हैं उतना महराश्च्ट सरकार का एक महीने का बजट होता है उनकी सपोर्ट के बिना कोई भी पाठी महराश्च्ट में अपनी सरकार तक नहीं बना सकते हैं आप महराश्च्ट की बात कर रहे हैं हर कम्यूनिटी के लिए कुछ ना कुछ किया है इसी लिए लोग उन्हें इतना चाहते हैं आप समझ लीजे एक तरह से उनकी पूजा करते हैं तर लोगों की बात चोड़िए जब हमें कोई प्राब्लम आती है तब हम उन्हीं के बाच जाते हैं उन्हीं का दर्वाज़ मिठी में मिल जाएगी तो अभी इस जबार्टमन के इस्जद कौन से आसमान पे हैं वे इसी उसकी होती है जिसकी कोई इस्द हो हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि जनता पुलीस डिपार्टमेंट के बारे में कैसी कैसी बाते करती है गुंडों से ज्यादा अच्छी इमेज नहीं है हमारी अगर किसी गरीब आदमी की जेब कट जाए और गलती से वो थाने में रिपोर्ट लिखाने आ जाए तो उसके साथ ऐस स्लूक किया जाता है जैसे वो खुद एक मुजरिम हो तुमारी जीब कहां कटी क्या वक था तुम महां पर क्या कर रहे थे तुमारी जेब में पैसे कितने थे अर्य तुमारे पास हितने पैसे कहां से आए सब्सक्राइब कर देते हैं और उसे कहते हैं जौपा शंडा लेकर आँ और कुछ सिग्रेट भी लाना मजबूरें इस आदमी को जाना पड़ता है और उसके जाते ही साब लोग आपस में यह बाते करते हैं कि उस इलाके का जेब का तरह कौन है पांडू अरे नहीं नहीं पां जलती से सिगनल से थोड़ा आगे निकल जाए तो खयामत आ जाती है स्कूटर साइड में लगा लाइसन्स दिखा तुमारे स्कूटर की लाइट जलती है हावा है टायर में पेट्रोल है ऐसे पूछतास करते हैं जैसे वह बिचारा सिगनल नहीं बॉडर क्रॉस कर रहा हो औ जैब के लिए की जाती है 20-50 जो भी मिल जाए और ऐसा करने से हमारे डिपार्टमेंट की इजद बहुत बढ़ जाती है पुली स्थानों में तसकरों दलालों क्रिमिनल्स की आवभगत की जाती है उन्हें कुरसी पेश की जाती है तो उससे बहुत इजद बढ़ती हमारे ड जरसकांजे की तसकरी करने वाला आज हत्यारों की तसकरी कर रहा है तो इसके जिम्यदार हम है एक चकला चलाने वाला देखते देखते सरकार चलाने वाला बन जाता है तो इसके जिम्यदार हम है मेरे घर मेरे के पहली तारीक को हम लोग दंखा लेने पहुंंचाते हैं लेगिन वो पैसे आरे कहां सेương सरकार से मिनिस्टर याहें मेले सरे कि वो पैशें जनता के हैं उस जनता के इसके साथ हम लोग कर त्हमीग से बात भी नहीं करते हैं जंदा ने देश की हिफाज़त के लिए बॉर्डर बज जवानों को रखा है और समाज की हिफाज़त के लिए हमें जवान तो अपना काम करते हैं लेकिन हम कारगिल में जब हमारे जवान शहीद हुए थे तो पूरा देश रोया था लेकिन जब एक पुलीस वाला मरता है तो लोग उल्टा खुश होते हैं कहते हैं कि अच्छा हुआ एक घुसकोर कम हुआ है हमें ये सिट्वेशन बदलनी है अपनी इमेज बदलनी है ताकि लोग भी हमारे बारे में कुछ अच्छा कहें और ये सब पुलीस टेशन में मंदर बना डालने से या दिवारों पर कर सिंधारिया हो तभी जाकर ये जनता हम से जुड़ेगी और हमारी इस्ट करेगी ओके यूगें प्रसीड थांक्यूसर तुम लोग क्या कर रहे थे दफूस पापा का नाम लेने से पहले व्रांसेस को गोली क्यों नी मार दी सुबहोंने से पहले मैं मारूंगा उसे मेरे हाथों से बरेगा वो संजे नहीं नहीं पापा उस नमक हराम ने आपका नाम लिया कैसे हरे बेटे चोटे लोग बड़े लोगों के नाम अकसर लिया करते सब कुछ समल जाएगा तुम्हें काम करो अपने दोस्तों को साथ लेकर फाम हो चले जाओ बड़ पापा कमान गो एन इंजॉई और से मादव यस सो मेरे बेटे का खैल रखना नहीं उमर का खून है बहुत जल तो बुल जाता है संभलना उसे सब्सक्राइब करते हैं कि अब कर दोड़ जाएगा गलत जिसकी नसों में इमानदारी का खून दोड़ रहा हो जिसका दिल देश के लिए धड़कता हो उसका जोश कभी ठंडा नहीं पड़ सकता है अब मैं दुनिया के किसी कोने में भी चुप जाओं आजात मेरा पीछानी जोड़ेगा ये खानून ये हदकड़ी अदालत इन सब की मुझे कोई पर्वा नहीं है पर्वा है तो सिर्फ अपने एकलोते बेटे की आजात की नजर में मेरा पेटा संजे नहीं आना चाहिए इसलिए उससे बचने का नहीं बलकि सामना करने का वक्त आगिया है तुम्हें एक काम करो आसपास की बस्तियों में ऐलान कर दो कि कल सुभा हमाना जो कपड़े पांटने वाले हैं और जैसे ये बीर चमाओकर हमारे गर के सामने आजाए और दें चालीस पचास लोग हधियार के साथ उनमें शामिल कर दो और आजाद जैसे मुझे किरफ़तार करके ले जाने की कोशिश करें उसे वहीं खत्म कर दो बस सिर्फ एक बात का ध्यान रहें ऐसा लगना चाहिए जिसे घुसे में आकर भीडने उसे खत्म किया है उसके बाद कानूं बेबस क्योंकि फिर्की ना कोई सूरत होती है ना कोई नाम थीक से समझ गए ने तुम लोग धीड में शरीप बनकर खड़े रहना अगर डीचीप आजास सिंगरें साब पर रेश्ट करने की कोशिश करें तो उस पर अटेक कर देना अज़गे हाँ ठीक है आने दो से आओ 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 आजास नमस्कार हमें मालूम था तुम आओगे मगर इतनी जल्दी आओगे यह मालूम नहीं मुझे तो लगता है मैंने यहाने में बहुत देर कर दी मुझे यहां बहुत पहले आजाना चाहिए था आजाद थोड़ा कॉपरेट करो मेरा साथ तो एश करो तू कॉपरेट कर और मेरे साथ चल तुझे सरकारी दामाद बनाकर अच्छी तरह से खातिर करूंगा आजाद तुम्हें पता नहीं बड़े-बड़े officers तुम्हारे seniors मेरे सामने सर चुकाते हैं और शायद तुझे यह पता नहीं कि राज शेकर आजाद सिर्फ तिरंगे के सामने सर चुकाता है कि देखो आजा इस तरह की बातें नए नए रंगरूटों को शुबा देती हैं जिन्होंने अभी अभी वर्दी पहनी तुम तो बहुत सीने पुलिस अपसर हैं बहुत सालों से काम कर रहे हूं कि मेरी बात को समझने के कोशिर करो दोस्ती कर लो मसे शिकारी अपने शिकार के साथ दोस्ती नहीं करते हैं शंकर सिंगानिया का शिकार करोगे अपनी मात को बुलाओ तुम एई जिल लामत नहीं तो अभी का अभी सारा खेल यहीं घादम कर दूगा एज प्सक्ष्ण है इसम्टर्बलाव इसम्टर्ब कि अजब यहीं प्रेश्टर्ब लामत प्रेश्टर्बहाइए प्रेश कर दो प्रेश्टर्बग्द जे अजड़ रखेले श्रभी प्राइब यूटा करने कवाद शाओखा न है तुम्हेरी से भी रुक्यों के और नहीं चेह एग बढ़ों कोई मुझे उंगली भी दिखाए तो मेरे चाने वाले लोग उसे नहीं जोड़ते तुमने तो मेरे हाथ में हथकड़ी पहना आई है सोचो यह लोग तुम्हारा क्या हश्यर करें है बात अभी भी बिगड़ी नहीं है चुपचाब यह हथकड़ी खोल दो लोगों के सामने मैं इन्हें समझा भूजा कर शांत कर दूगा और फिर तुम घर जाने के काबिल रह जाओगे तुम लोग यहां से चुपचाब चले जाओ और कानून को अपने काम करने तो नहीं तो मैं तुम सब को गोली मारत हूंगा हाथ ने बंदू कर तो दो रहां समझ रहे हो इन मादे तो चलाओ गोली हाँ चला गोली सिंहानिया साप कर लिए हम हस्ते हस्ते इंचान दे देंगे चलाओ गोली अ पर यह यह खोण जी इन पे मेरे पाहां सब्मां जाला मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा इसका जवाब देना होगा तुम्हें जवाब मैंने ही यह लोग खुद देंगे कि अगा ऐसे क्या देख रहा है मैंने भी तेरा ही टेक्निक इस्तेमाल किया तुने इन शरीफ लोगों की भीड में अपने पचास गुंडे खड़े कर दिये शरीफ बना कर दिया यह पांच पोलीस के आदमियों को इसी भीर में खड़ा कर दिया बंड़ा इससे कहते हैं जैसा काल वैसा ही तमाचा समझे चल आपकी वाइफ का प्रॉब्लम फिसिकल नहीं बलकि साइकलोजिकल है उन्हें अपनी फादर की डेथ का बहुत गहरा शॉक लगा है यह भी मैंने कुछ दमाईया देदी है पट्यू कैन अंडिस्टाइंग मैं चलती हूँ प्रहीम सर्फ कलो शाय रहना फ्रांसिस का कोट में पहुंचना बहुत सदूरी है यसर गुद मॉर्निंग श्री कृष्ण अर्जुन अब बहुत जल्दी आप मेरा नाम भूल गए पैठी राजशेग राजजाद है मेरा नाम मैं जो भी कहता हूं उसका एक नहीं हजार मतलब होतने हैं डीसीपी साहब और यह बात आइस्ता आइस्ता जान जाएंगे आप अच्छा लेकिन क्या बात है आज आप इन कपड़ों में कुछ ज्यादा ही स्मार्ट लग रहे हैं इसका भी एक मतलब है मैं जब भी कोई केस स साथ अब क्याने हैं जाएं यह इन एक काम आप ही ने किया है जी जी पी सहब ने आकरी बार आपको फोन किया था सैंदे उनके मोबाइल फोन में आपके मोबाइल फोन का नंबर उनके जिस्म से निकली गोलियों का आपके सर्वेस रिवॉल्वर के साथ रिश्टा इसके इलावा और भी बहुत सारे सबूत ही कटे किये थे मैंने थे अब वो सारे सबूत मिटा दिये हैं मैंने हमेशा के लिए क्योंकि आपने डी जी पी सूर्य परताप सिंग का खून नहीं किया उनका वद्ध किया जैसे अरजुन ने कुरुक्षेत्र में कौर्वों का वद्ध किया था वहां अरजुन ने जब सामने अपने लोगों को देखा और धनुष रख दिया तो श्री कृष्ण ने उन्हें समझाया था लेकिन इस कुरुक्षेत्र में तो श्री कृष्ण भी आप हैं और अरजुन भी इसलिए मैंने आपको श्री कृष्ण अरजुन गाया था उस कुरुक्षेत्र में एक तरफ पांडव थे और दूसरी तरफ कौरव लेकिन इस कुरुक्षेत्र में चारों तरफ कौरव हैं और बीच में हैं अकेले आप फिर भी लड़ रहे हैं इसलिए इस युद्ध में अगर मैं आपका साथ नहीं दे सकता तो जितना हो सके मदद तो करी सकता हूं तुम ने मेरे पापा को मारा तुमने मेरे पापा को मारा है तुमने मेरे पापा को मारा है अजली मेरी पाची में तुनी तो रही थी मैं अब तक क्यों में रोज दिन रात तरप नहीं थी यह जादने के लिए क्या पापा का खूट किसरे किया और तुभी ने कि तुम्हारे हाथ एक पार भी नहीं का पे उस आत्मी को बारते हुए जिसने अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में दिया अंजली सुनो तो मैं कि डूंट टच मी अजली देखो चुना मत मुझे इन हाथ से चुना मत मत मैं जान दे दूगी कि छुम्हारे हाथ झाली सक melhores, कि अजली सकती कि अाली सकती है हम कि अक्षो लख एफुम्हारा कि अव्हारा कि अच्छ वैक्षओ , इया एत्स है का atraिम द़ुम्हारा नमस्कार हाँ तो डीसीप आजाज साहब शंकर सिंगानिया जी आपको आतंग वादी लगते हैं आपको गांधी वादी लगते हैं देखिए सवाल का जवाब सवाल नहीं होता जवाब जानते हुए सवाल करना भी सवाल नहीं होता था यह था नहीं क्या आप आडालत नहीं साबिए साबित कर सकते हैं कि शंकर सिंगानिया का किसी भी तरह करिष्ट तर्रन के साथ है आब साबिट कर सकता हूं कर से रहां का रिष्ट व करिब लिए on फोन computer with आप जैसे कानून के दलाल करते हैं. जबान समाल के जवाब दीजी डी सीबी साहब. दिमाग ठिकाने रख कर सवाल कीजी वकील साहब. ओडर, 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 ओडर. वकील साहब, आप सिर्फ इस केस से जुड़े हुए सवाल ही पूछे. Yes, Your Honor. Your Honor, मैं इनके गवाँ से कुछ सवाल पूछने चाहूंगा येस प्रोसीड हम यह ओनल मेरा गवा कुछी देर में अदालत में हाजिर होगा मुझे थोड़ा सा वक्त जी और विशन गरांटे मनोज रहीम बलू विवेक कहां गए सर मैंने उनको बहुत जूना वहां पर कोई नहीं कि यह ओनल मैंने पहले कहा था कि अधालत का वक्त जाया किया जाना है इंतजार का कोई मतलब ही नहीं डी सीपी आजाद कोई गवाँ पेश नहीं कर सकते क्योंकि ऐसा कोई गवाँ है नहीं मिस्टर आजाद आपको क्या कहना है आम सॉरी ओन कि अधालत शंकर सिंगानिया को बाइज़त रहा करती और पुलिस देपार्टमेंट को वार्न करती है कि जब तक कोई ठोज सबूत नहों कवाह नहों किसी भी शरीफ शहरी को अधालत में लाकर परिशान ना किया जाए कि अधाल वाई वाह जग वाइव अच्छी तरह रहा है कि अधाल तरह शव्यूलाद करते हैं इस दून कि अज़िए आज़ा है बहुत गुसा रहा है जो लोग जोश में आकर होश खो देते हैं उनके साथ ऐसा ही होता है वसीम खान के साथ तुम मेरा रिष्टा सावित करना चाहते थे ना सीना ठोक कर कह रहा हूं उसके साथ मेरा रिष्टा है लेकिन तुम तो क्या तुम्हारा पूरा पुरा पुलीस टिपार्पेंड इस बात को सावित नहीं कर सकता है तुम्हारा गवा अदालत नहीं पहुंचा है क्योंकि मैंने उसे पहुंच देने लिए और अगर वो पांच भी जाता तो क्या कर लेता है इस जज को मैं खरीद लेता है इस देश में सब कुछ बिकता है बस सिर्फ प्यमत सही होनी चाहिए मुझसे दोस्ती करोगे तो उसक प्याइब की ख्यूमत चुकानी पड़ेगी अब ख्यूमत लेनी है यह चुकानी है इसका फैसला तुम्हारे हाथ पे है अब करें करें किद्धे में पीके ओ तुम्लोग क्या कीमत लगा यह तुम्लोगोने मेरे भरोसेगी मैं बटाताओं सर् अब मेरे बच्छों को बचालो इस चुड़ा है तुम्लोगों के पास के लिए अगर तुम्लोगों ने चोड़ा तो मेरे कंते वे अरा ना कुपार डालें मुझे मरे मंचे चाहिए प्ली इस आथ सब यह को छोड़ दीचे नहीं भाविम हम उसे नहीं छोड़ सकते हैं नहीं है आप लोग इसे नहीं कर सकते हैं प्लीज मेरी वदद कीजिए मेरे मचे मैं यह हम्लोग के साबने हाज छोड़ती हो मैं पर दियो प्लीज, प्लीज बच्छ को में मनोची छोड़ोसे जबिए और जबिए मामी जबिए मामी जबिए देखिए मैं आपके आदमी को लेकर आई हो आपने उसे वादा किया था अगर इसे लेकर आई तो आप मेरे बच्चे को छोड़ देंगे आप तो मेरे बच्चे को छोड़ दीजे थे चोड़ दो ने मेरे पापा के खिलाब कवाई देगा तू सर आपके लिए फर्ज जुरूरी हो सकता है लेकिन इनके लिए फर्ज के साथ-साथ आप जुरूरी है आपका परिवार जुरूरी है कि अगर एक गवा आदालत नहीं पहुंचा आप जंग हार गए सर ऐसा हो ही नहीं सकता सर जो जंग आपने इस मुल्क के गद्दारों के खिलाफ शिरू की है कसम परवर्दियार की उस जंग के अंदर जीत आप ही की होगी सर और जिस दिन सर आप जीत का सेर अपने सर पर बा होगा क्योंकि जब तक काम्याबी की खुशी बांटने वाला को अपना ना हो तो उस काम्याबी की खुशी का मकसद है क्या है सर अ कि इन लोगों ने आपके बच्चों की जान बचाई उसकी ने बहुत खुशी है लेकिन इस खुशी से ज़्यादा गम और दुख इस बात का है कि आपको दियाओ वादा यह लोग डिवाना सके इसलिए आज यह सब लोग शेर को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चा रहे हैं हुआ है पापा आपा आपका पान था था यह हाँ ही अपारे सके मोला हुआ है हां पारेछ बारेछ यह बारेछ भी यॉविए है। को इन चलो जाओ मेरा नाम मत लीजिए और चले जाए यहां से प्लीज देखिए अगर आप चाहते हैं कि मैं और मेरे बच्चे जैन से रहें जिंदा रहें तो दोबारा इस घर में कदम लखने की कोशिश मत कीजेगा कि मुझे तलास चाहिए जितनी जल्दी हो सके आई वांटे डिवस्ट आप यहां आप हमेशा मेरी गलती निकालते हैं यह जो रोस जेर से घर पर आते हैं उसका कुछ नहीं कभी इने कुछ नहीं कहेंगे आप वह यह पुलिस नहीं की नौकरी है देर से चलता रहता है यह राइट मिस्टर आजाद वैसे पोलिस वाले रोज देर से घराए ऐसा रूल है कोई रूल है इस राइट अरे वहां क्या देख रहे हो पताए भाहिया शादी से पहले जब पांच बजी बलाती थी तो यह चार बजी आके खड़े हो कौन मैं अरे छोड़ चोड़ मेरे हाट रेनीं सेंटर पर यह पहुंचाती थी और चारो तरह चक्र लगाती रहती थी तो मैं लगाता था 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 है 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 दीवाना मेरन था, दीवाना बन गया, कब कैते और क्या, अपसाना बन गया, ना तुझे है हवर, ना मुझे है मगल, जाने कब दिल से दिल मिन गया, दीवानि मैं हो गई, दीवाना मैं हो गया, दीवान तो न था, दीवानार बन गया, कब कैसे और क्या, अपसाना बन गया, जागनी गम हो का तेरी मुझ भी एसर करगा है तिल दिवाना तुमारा बादा तो ही कर गया है मैंने माना मेरी जा मैंने माना दिल जो बोला वही कर दिया दिवानी मैं हो गई दिवाना मैं हो गया दिवानी मैं हो गई दिवाना मैं हो गया दिवाना मैं हो गया है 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 थड़कने सुन रही है थड़कनों की जुपां को थड़कने सुन रही है थड़कनों की जुपां को ऐसा हसी हो नजारा तो कैसे नहां जाओ तेरे पिन एक पल नहीं चीना मैंने ये पैदला कर लिया दीवानी मैं हो गई दीवाना मैं हो गया दीवाना मैं था दीवाना पन गया तब कैसे और क्या आप शाना बन गया ना तुझे है खबर ना मुझे है Кто benefit कर दोरी शीमेश रद कर दूब राए पीपाना महा गया पीपाना महा गया और यह परिशान है हम जैसे लोग जब कोड में जाते हैं तो उनका रुपा बढ़ता है और फिर कोड कचरी का चकर गरीबों के लिए भारी पड़ता है कि अमीरों के लिए नहीं है तो क्या आजाद को यूँ ही छोड़ देंगे आपको अरेश्ट किया था उसने आपके इंसल्ट की थी इसलिए उसे एक सबक सिकाना है ताकि कोई भी पुलीस आफिसर मुझे अरेस्ट करने से पहले दस बार सूचे और फिर कि अँआ एमयरों के अचारेक अक्रणा इसलिए बिम्क्राइए फीकिय। तोड़ जानता हो थोड़ोड का हिसाब तुमसे करूँगा णीन नरे शरीर के अवाले नसल तक इस तर्द को मयस्यों मेरे शरीर को जोर तो अपने शरीर को आग देनेवाले कि बारे में सोच तु मातलब तुमार वोदेख कि बागर नेगे मुच्छ ने होगा तुम्हे भागलोर तुम्रुम रटामनू और अप्छ्छ मेरे साथ मेरे बेटेने कुछ देकाया कुछ ने किया उसे चुड़ो अगाई बेटे कियो सारी अखर निकल गई छोड़ दो से और सुन तुझे भी मैं अभी नहीं मारूंगा क्योंकि मुझे ये साबित करना है कि तु एक देश्टरोही है गद्दार है और जिसन मैंने ये साबित कर दिया उस ते मैं तुझे ग्रिफतार नहीं करूंगा मार तुगा कि मैं कंद़ पर चारों लड़कि कौन थे यह किस थाने कि थे बताओ मझे वो लोग पुलिस डिपार्मेंट से नहीं है तो भीर बात दरसल यह सर की पुलिस डिपार्मेंट के किसी भी आफिसर पर आजाद को भुरोसा नहीं रहा है इसलिए उसने उन चारों लड़कों को अपने साथ रखा है यहां तक कि उनको ट्रेनिंग भी खुद दे रहा है बस कोछी दिनों में उने पुलिस की वर्दी भी बना देगा दाला फ्रांसेस को भी उसने इनी चार लड़कों के कब दिम्हें में रखा थो तो बस्दिन फ्रांसेस के साथ साथ है बंचारों रूखों को भी मार देना जाहिए है खब्र करते ना चाहिए है अगर दिए पी ने तुम लोगों के सर पर हाथ क्या रख दिया अपने आपको डी सीपी समझने लग तुम लोग बुच पर रवाल्वर रखा तुम लोगों ने बहुत जोश में थे ना उस दिन तुम लोग बहुत गर्मी है ना तुमारे जिसम में अब मैं निकालता हू तुम लोगों की गरमे ही अगर मैंने तेरे डी सी पी आजाद को अपना गुलाम नहीं बनाया तो मेरा नाम भी संजेस शोड़ डिस इपीकर चमचे का दूखड़ उसाले को निए एप कि पूरी जढ़योरी फिर थे较 थे रहिस कि अ MARTIN बड़ार्फ फिए रो फिह था है कि अ ह१११११११११११११११११ ध görün psyche कि दोव११११מׇ आग couple दो not कर दोया वक थाओ work कर अवल्हार कर दोदेक कर दोया enabling प्राओर कर दोदेक प्राओर क्यPO Alber कर दोया जाउ कर दोया इपamt volt झाल झाल कि दो निर। कर दो साहिम से लूज तुसा, उस ऐए खुछॉ रहीम, तुझे कुछ नी होगा सुझे कुछ नी होगा तु थीद खो जाएगा भाई, तु एक्ता थीद खो जाएगा और शोरी सार देते हैं ये दुआ तक जीता रहे अपना दिंदुस्ताँ दोस्तों साथी हम चले दे चले अपना दिजाँ तक जीता रहे अपना दिंदुस्ताँ अब दिसी पी आजाद पैचाना मुझे तुमने जंग का एलान किया मैंने शुरुआत कर दी तुमारे वो चारों लड़के बहुत वफादार हैं और बहुत जल्द तुम उन्हें पुलीस की वर्दी पहनाने वाले हो तो मैंने सोचा मैं भी उनके लिए कुछ करूं इसलिए प्रमोशन देखकर बहुत जल्द उपर भीजने का बंदवस्त कर दिया यह का तो परमोशन हो गया है कि अब की तेनों का भी बहुत जल्द हो जाएगा मैं जानता हूं तुम इस वाग बहुत दुखी हो पर होनी को कॉंटाल सुनता है सब तक्दीर का खियल है मौत अपना रास्ता नहीं बदलती जो भी उसके रास्ते में आता है चला जाता है हम निशाना किसी और को बनाते हैं पर मरता कोई और है अच्छा होना बुरा होना सा आप शंकर के याथ में जै भोले नाद हूं हूं हारा था हूं है मैं नहीं आपको फून किया था आप कौन है जेमें धीवक शर्मा मैं सक्वंपलेक्स का वहाँ हूं हूं जाली जांज हुआ मिस्टर दीपक जी इससे पहले भी आपको टेर्रेस्ट से कोई धंकी आई हैं नहीं धंकी तो कभी नहीं आई पर अभी मैंने एक आदमी को बम के साथ यहां से भागते देखा है तेर्रिस्ट हो सता है आप उसे पैशान सकते हैं ये सर उसने आर्मी ग्रीन कलर का जैकेट और प्लाइक कलर का क्या पैना है अब अब आप अब अब आप अब आप अब अब दीपक यह सर्थ यह यह है आप सर्या यह आप आप अब देखा जाए धियरा अब देखा अब देखा आप अब देखा लेगां आप अब देखाना थितरों आपका ने लिखे देरा अब तक का आज जाना चाहिए था अजाना चाहिए था अजान क्या बाद है अब जरा अब जरा अब जरा अब जरा अब जाएगी आप मुच पखड़ लूगा अरी शूर यसर केरिया यह आप क्राग़ का आप करेंग मुच केर लूगो कि यघब कि झाले कि बैइ झाले कि फिध मैं नहीं कि त है आजया आजया रिंगाई। जल्ढ बाम बाल इंगाती जल्ढ़ीं हjamin यज इया इंगा आजया इंगाती संजे बेटे अरे कोई एंबुलेंस बढ़ाओ संजे संजे बेटे सर इस केस को कैसे डील किया जाए हजारों लोगों की जान बचाने की कोशिश में यह हथा हुआ क्रोस्वाइरिंग का नोट लगाकर केस को रफादा फकड़ों तर्व टेररिस्ट भाग गया अब किसी बात का खत्रा नहीं जानता है इस वक तुम बहुत दुखी हो लेकिन होनी को कौन डाल सकता है यह सब तक्दीर का खेल है मौत अपना रास्ता नहीं बदलती जो उसके रास्ते में आता है जाता है और हम तो निशाना किसी और का लगाते हैं मर कोई और जाता है अच्छा होना बुरा होना इंसान के हाथ में शंकर संगानिया उपर वाले के हाथ में नहीं और फिर एक अच्छा पुलीस ओफिसर सिर्फ कानून का ही नहीं बलकि कानून की कमजोरियों का भी वाइदा उठाना जानता है कि अच्छा है कि यार प्रताब तुमने तो कमाल कर दिया यह प्राउड आफ यू सर के लिए तुम्हें जान भी दे सकता हूं आज मैं जो भी हूं इनी की वज़े से हूं एंजिनेर बनना चाहता था मैं लेकिन बैसे नहीं थे मेरे पस एक दिन फ्रस्टेशन में आकर मैंने चोरी की और पकड़ा गया उस दिन अगर मुझे चेल हो गई होती तो मैं भी शातिर क्रिमिनल होता हूं लेकिन सर ने मज़े समझा बहुत सने दिया बहुत मदद की मेरी और आज में एक एंटेक एंजिनेर आजाद सर मेरे लिवागवान की तरह है थैंक्स प्रताब आज तुमने एक मुझरिम को माने में मेरी मदद की शंकर सिंगानिया के बेटे को जो कानोनन सजा मिलनी अपने ख्यान रखना श्राइओ अंकल तब के ना आप है हुआ हुआ है हाँ है हाँ हाँ हुआ है अजद मेरा है है अ क्या बाताब का है क्या चाहिए आपको तुम को नो मैं जी ने प्रताब सिना का पिता हूं तुम्हारा बेटा इंजनियर नहीं है टैरिस्ट है बेटा इंजनियर मेंग इसनल नहीं है निया निया भड़ किसके लुछ क्कrien करता है विवे इसको चौत डिजिए इस एंगा कर दो कर दो कर दो करता है मैं उसे भी बर्बाद कर दूंगा कर दो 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 कर कि यह तुमने इस शिक से पैचाना नहीं यह वही टेरिरिस से जो इस तिन अपने जिसम पर बाम बाद कर शादी में आया था और तुम इसका पिछा कर रहे थे नहीं याद आया यह यादास तुमारी बहुत कम्सोर है यह उस शादी की वीडियो रिकॉर्डिंग है ऐसमें सब कुछ रिकारडेट एप कि इस आत्मी का इस्तेमाल करके तुमने मेरे बीटे को जान से माड़ा ला बहुत तड़ पाया मझे रुला दिया मझे अवे सीक्र इस्तेमाल करके मैं तुम्हें तरपाऊंगा रुलाऊंगा तुम्हें सिर्फ तुम्हें क्या इसके माबाप इसके मंगेतर सब को कि उस दिन शादी में तुमने यह सावित कर दिया था कि यह आत्मी ते अब यह कुबूल करेगा कि तुम इसके दोस्तों सिर्फ एक ही चीज तुम दुनों को बचा सकती है अब ते आपको कानून के हवाले कर दो और सलाकों के पीछे चले जाओ एक बार तुम अंदर चले इस तमाल करू अपना दिमाग लेजय जानो से मुझे माफ कर दीजेगा मामी अजली अजली मैं जानता हूं कि मैंने तुमें तकलीफों के सिवा कुछ भी नहीं दिया ना सुख ना खुशी कुछ भी नहीं तुम ठीक सूचती हो शायद मुझसे लग रहकर तुम खुश रह सको तुम्हारी मुस्क्राट वापस आ सके अजये मैंने उन डाइवोस पेपर्स साइन कर दिया है हुआ है कि अगल कि अग्यादी पच्चों को लेकर उपर जाना चलोब जाओ कि म Glue ये सब क्या है अजली ए इस अथ क्या है ट DAVID मैंने टलच लेलिया एक मैंने वार था आपको पता है कि इसीा अद्मी मेरे पापा का को होुट किया है कि आपकी वेला गले का मंगल सुत्र तोड़ने वाला यही आत्मी है मैं इसे आत्मी के साथ बिल्कुल नहीं रह सकती और आज के बाद इसके नाम का मंगल सुत्र भी कभी नहीं पहलू की तो पागल शुर्फ कि यह कहा तुने क्या कहा भिना कुछ सोचे बीना कुछ समझे इतना बड़ा फैसला किया तो ने अपने गले का मंगल सुत्रत होड़ने चलिये तो अपने पापा के लिए बहुत प्यार करती है अपने पापा से उनकी मौत का बहुत बढ़ा सद्मा पहुंचा है तुझे लेकिन तू नहीं जानती तरी पापा क्यों होते है जनना चाहती ही तूनके असलिए मिस्टर सिंग मुझे लगता है कि वसीम खान को चुड़ाना नामम किन है आपका दामाद बीसी पी आजाद किसी की बात नहीं सुनेगा यू डूंट वरी मिस्टर सिंगानिया मैं उसका फादनलाव तू हूं है कानून के हिसाद भी मैं उसका पाप हूं हीज मेरी देपटी कम आप लूँ मैं भी जी पी डिर्क्टर जनल अफ पुलिस आप लोग वसीम खान के बंदोबस्त कि तयारी कीची ब्रिलियंट पर यह आपके अपके हाफ अमिलियन डॉलर्स अबहिए ओके दिन गुनाइट गड़ाइट पैसे के लिए इस तक उतर आया है हमारे दामाद ने अपनी जान जोखिम में डालके वसीम खान को पकड़ा और आप ने उसे छोड़ देने के लिए इन लोग उसे पैसे लिए आजाद आपकी बात कभी नहीं मानेंगे तो अच्छी तरह से जानती है सूर्य प्रताप सिंग अपने बनाई रास्तों पर चलता है और चूभी उसकी रास्ते में अर्चन बना मौत के सामने ठेर हो गया अगर मेरा तामाद मेरे रास्ते की रुकावट बनेगा तो उसका अंजाम भी मौत होगा ऐसे के लिए तो तेरे लेकिन देख देख बेटी तू अपने पती को देख तेरी खुशी के खादिर उससे तलाक नामें पर साइन कर दिया है एक बार भी यह नहीं सोचा कि उस पर क्या भी देगी अजली तेरे पापा के खुन करने के जुर में आजाद को अगर भासी की सजा हो जाती है ना तो वहां पर भी वो कुछ पल के लिए तडबेगा लेकिन बेटी तुने तुने उसे ऐसी सजा दिया है कि वो तेरे लिए तेरे बच्छों के लिए जिन्दगे पर तडबता रहे मेरे बिटा आतंक वादी नहीं है तुमे तु पत्ता है मैंने उसे पूछने की बहुत कोशिश की मगर कुछ भी बताने को तैयार नहीं मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा हम क्या करें कि आप इने कहता ना कि परताब बहुत होनार लड़का है आपकी बात मान के आप भरोसा करके मैंने अपनी बहन की शादियों से तह कर दी और आपने धोका दिया इतना बड़ा धोका मेरी बहन की जिन्दे की बर्वाद करती है क्यों कि आप ने पूछता हूं क्यों और प्रताब हाँ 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 मैंने लोगों कुछ ने बदाए सर उनने कोशिश थे बहुत की बहुत प्रोचर किया सर लेकिन मैंने अपनी सुभान ने को ली सर आप जिंदा ना करें सर मैं अपका नाम कभी नहीं लोगा कभी नहीं जाहें मैं मरी किना जाओ सर नहीं प्रताप तुम्हें जीना है तुम्हारे परिवार को तुम्हारी जरूरत है और इस देश को आपकी जरूरत है सर नहीं प्रताप अब बहुत हो गया मैं अपनी जिद के तुम भी बता देना कि किस तरह से मैंने तुम्हें इस्तेमाल किया असली मुझन मैं हूँ फिर सब ठीक हो जाएगा वो तुम्हें छोड़ देंगे मैं आपके आखों में आशों नहीं देख सकता सर तो आपके हाथों में हतकड़ी कैसे परदाश करूगा अगर मेरी जान को दान पर लेखांकर अपके तुष्मैं आप से बता लेना चाते हैं तो यह मेर केसे ही होने दोगा में आपको आंबने दूगा सर आपको जीतना होगा आपको जीतना होगा सार्थ तरुजकर दोस्त 캐ां सार्ण हम चले, हम चले, अपना दिल, अपनी जहां, ताके जीता रहे अपना हिंदुस्ताँ हम जी, हम अरे, इस वतन के लिए, इस चमन के लिए, ताके खेलते रहे खुल, हमेशा यहां दोस्तो साथियो के साथ मुझे भी यह तेश चोड़का चले जाना चाहिए, मगए यह कैसे होगा से, शंकर सिंगानिया की जित तुमने देखी नहीं है, मजबूर कर दूंगा सरकार को, पुलीस खुद वसीम खान को लेकर मेरे घर पर आएगी अगर तुमारी सरकार ने ऐसा नहीं किया तो ठीक पांच बजे मुंबई शहर के चीथरे चीथरे उड़ा दूंगा कर दूंगा जाये प्लीज, सिटान, मैं ठीए जब 100% की जान बचाने के लिए हम तीन टेरिस्ट छोड़ सकते हैं तो क्या हजारों सिटीजन की जान बचाने के लिए हम एक टेरिस्ट ने चोड़ सकते हैं सब प्लीज, ओके रिलीज हम राइचल किसी को अंदर आने मत देना, चाहे वह कोई बड़ा ओफिसरी की ना हो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि प्लीज कुड़ सकते हैं रू़ लुए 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 है आप तो पता चल गया ना तुम्हारे अपने लोग हमारा कितना ख्याल रखते हैं अपर ले कुछ भी करने को तायार है कुछ भी अब देखो ना आज तुम खुद मुझे यहां से बाहर लेकर जाओगे मन गए ना वसीम खान की ताकत को गवर से सुनो वो दिन बहुत जल्द आने वाला है जब ना यह मुल्क आसाद रहेगा और ना यह आजाद अब तू घर से सुन यह आजाद रहे ना रहे लेकिन मेरा देश आसाद है और हमेशा आजाद रहेगा जानता है तो अब तक जिन्दा क्यों है क्योंकि मैं यह साबित करना चाहता था कि शंकर सिंगानिया तुझ जैसो का एजेंट है और आज उसने तेरी रहाई के लिए सरकार को धंकी देकर खुद साबित कर दिया कि वो देश द्रोही है अब मुझे तेरी कोई जरूरत नहीं इच्ग कर दिया के मुझे अब अब टॉटा झालत था खुद पुदा खुदा खुदा है कर दोhigh हुआ हुआ है ओुआ हुआ पर वाल पर वाल हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है मरना क्या तुष्पिलों की धरा कहरा ये बतन ये समीर अश्या अपर तुमी का दिल तू नहीं तोड़ना तुरिश के तुष्पनों को लहीं छोड़ना हुआ करना राद तुमी के तुमी की तुमी की घाट जितन रहे अपना दिल आज़श्या ये घाट पर तुमी घाल तुमी मिलमा तुमी ताक जीता रहे अपना बिंडस्तान हम अब कांदी जी को भी पूछते हैं चंदर शेकर आसाथ को भी मैं भी पहले प्यार से समझाता हूं फिर अथ्यार से सरी सर आप लुग अनलंधी जा सकते। कि अधाद यह क्या तुमने इसे मार डाला इमाग शराव गया तुम्हारा तुम्हें से पूछ ताज करने के लिए का गया ता किसने ओडर दिया तुम्हें इसे मानने के लिए किसने परमीशन दी तुम्हें तुम्हें किसी को सजा देने का कोई अधिकार नहीं है जज नहीं हो तुम सिर्फेक पुलीस ओफिसर हो नहीं मैं सिर्फेक पुलीस ओफिसर नहीं हो मैं इंडियन हो एंडियन जब कोई मा की इजद लूट रहा हो तब बेटा बाप से पर्मिशन लेगा नहीं उस हेवान को वही मा डालेगा और यही मैंने किया क्योंकि मेरे लिए मा और मुल्क एक है मैं उन सब देश्टरोईयों को मा डालूगा जो इन जैसों का साथ दे रहे है और उन सब को बारने का हग सिर्फ मुझे ही नहीं बलकि हार इंडियन को है और यह हग हम से कोई नहीं चीज़ सकता हुआ है अजाद है हम तुम्हारी फीलिंग समझ रहे हैं लेकिन शंकर शिंगानिया ने धंकी दी है कि अगर पास बज़े तक वसीम खान को उसके हवाले नहीं किया गया तो शहर में जगे जगे बाम ब्लास करना चुरू करते का और बी एस्टी कि किसी एक बस में उसने बॉम रख भी दिया है मिस्टर मागरत वक्त अब भी हमारे पास है बिल्दू संथे हैं आजाद है हम तुम्हारे साथ हैं लेस्ट को तन्त तो सब्सक्रवया मैं तो थे आदो कि अधिकनै साहब व्याट बोला हूँ बहुत बड़ी प्राबल्म हो गईंसर वहती फ्लोह हु पाज बता किस बस पे बॉम छुबा कर रखा है मैं कुछ नी जानता है मुझे कुछ नी मालूम मैं तर्वितना जानता हूं जिस आजमी ने बस में लगाया है वह होटल वैली में रूम नमर 302 में रुपा हुआ है को एक सब्सक्राइब करते हैं यह सारी बसों को रुपा देते हैं नहीं सर ऐसा नहीं कर सकते अगर पुब्लिक को पता चल गया कि बस के अदर बॉम है तो पूरे शेर में अफरात अफरी मच जाएगी लेकिन किस बस में बॉम है यह जानने के लिए बस को रोकना जरूरी है आ है है अए है इस अधारिए अचानक ट्राइब को कर दी अरे एक कोऊ बस वाले ने झाला अधाड के ड्राइबर को मार दिया इस लिए लिनावाट हमारी union सीम इनावाट पोलीश प्रशासर हुलीश प्रशासर हुलीश और पर ने ए इस बुह में पुक्ति ये बतादिया है के बस में पुम उसी ने रख्था है है लेकर उसका नमबर הרी बता पा रहा हैं पर हां इतना बताया यह बस अंधहरी डिपो तो यह नहीं मालूम कि कौन सी भॉस थी वह पिंट इसका मतलब है जिस किसी बस में बाउम रखा है ताजा ताजा पेंट हुई है है लो अंदेरी बस टीपों से टाइम की पर बोल रहा हो सार तुम लोग ने कल राद किसी बस को पेंट किया था क्या यह सार उस बस का नंबर क्या है एटी फॉर लिमिटेड में जिरो टू टी नाइन सिक तो बस इस वत आपके डेपो में होगी ना नहीं सर वो तो कपकी निकल चुकी है क्या यह बदा सकते हैं कि इस वक्त वो बस कहा होगी तार यह बस अंदेरी ते मंत्राले तक जाती है क्या धाउब झामजब झाले यह करता है कर बद्द्द अजय में हुआ है इस बसके अंदर फिर उर व सेच यह था और यहां इस बसके अंदर बाद हैं जल्दिक आलिए अरिए बढ़ सिक में थाल अरिए मस थंस थिंव आफ़िय थाँ कि अगाँ थाँ अख़ थाँ यस याँ यस मैं आट यस आबढ़िय वाँ तुम एक बहुत ही इंटलिजन पुलिस आफिसर हो तुमने यो पता लगा लिया कि किस बस में बम चुबा हुआ है मगर तुम्हें एक खामी है इनसानों को पहचानने के खामी मेरे लोगों को तुमने आपने बाम स्कॉट के लोग समझा मेरी बात मानकर अगर वसीम खान को तुमने रहा कर दिया होता तो यह शहर भी बच जाता तुम भी बच जाते और लोग भी बच जाते मगर अब तीर कमान से निकल चुका है अब तुम आपते आँखों से देखोगी इस शहर को मैं कैसे शम्षान बनाता हूं ले जो से टे प्रron के अमयोंडा है जजाख कर दो, कर दो, कर दो! कर दो, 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 क झाल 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 झाल